हल्द्वानी शहर को अब लो वोल्टेज और बिजली कटौती की समस्या से निजात मिल गई है, क्योंकि बिजली विभाग ने शहर के कई स्थानों पर ट्रांसफार्मर के कैपेसिटी को बढ़ा दिया है, जिससे अब नैनीताल जिले में बिजली सप्लाई सामान्य रूप से चल रही है। अधीक्षण अभियंता नवीन मिश्रा ने जानकारी देते हुए बताया कि अब लो वोल्टेज और बिजली कटौती से निजात मिल गई है। ट्रांसफार्मर की कैपेसिटी बढ़ाने से अब सामान्य रूप से बिजली सप्लाई चल रही है। उन्होंने बताया कि बीते दिनों नॉर्दर्न ग्रिड के ओवरलोड होने के कारण कई बार लो वोल्टेज की समस्या आ रही थी, लेकिन अब विभाग द्वारा ट्रांसफार्मर की कैपेसिटी बढ़ाकर उसे ठीक कर दिया गया है।
कुछ सुधार किए गए हैं आप लोगों के द्वारा?
बिजली की जो विगत दिवस मई जून के महीने में समस्याएं थी, उनके निराकरण के लिए हमारे द्वारा जो 132 kV Kathgodam उप संस्थान है उसमें पावर ट्रांसफार्मर की कैपेसिटी 10 से 12.5 MVA की गई है। टीपी नगर में भी 10 से 12.5 MVA capacity enhancement किया गया है। कमलवा गांजा में एक 12.5 MVA का नया हमने ट्रांसफार्मर लगाया। इसके अलावा सुभाष नगर में भी हमने 12.5 MVA का ट्रांसफार्मर लगाया। इस प्रकार से हमारे जो UPCL के लाइंस और ट्रांसफार्मर में जहाँ जहाँ ओवरलोडिंग थी वहाँ वहाँ हमने विगत एक माह में अपनी कैपेसिटी इंक्रीज़ कर ली है। और अब वर्तमान में UPCL की प्रणाली अतिभारित होने के कारण किसी प्रकार की विद्युत आपूर्ति में व्यवधान नहीं है। अभी जो आंधी तूफान या बरसात का मौसम है उसमें जो स्थानीय व्यवधान आते हैं उनकी वजह से एक आध घंटे का व्यवधान हो रहा है, उसको भी हमारी टीम मुस्तैदी के साथ ससमय दूर कर रही है। और थोड़ा सा मौसम की कृपा की वजह से भी तापमान में थोड़ी गिरावट हुई है, तो उससे जो दैनिक हमारी विद्युत की मांग थी वो भी उसमें भी थोड़ी गिरावट दर्ज की गई है।
लो वोल्टेज की समस्या कुछ हो रही है।
लो वोल्टेज का ये है कि नॉर्दर्न ग्रिड जो है पूरे इंडिया का वो इस समय ओवरलोडेड चल रहा है, तो ग्रिड जो सेंट्रल गवर्नमेंट और जो स्टेट ग्रिड कंट्रोल है उसके निर्देश के आधार पर हमको अलग अलग सर्किट से विद्युत की आपूर्ति की जा रही है। तो सामान्यतः यह देखा गया है कि जब काशीपुर 400 से हमें आपूर्ति हो रही तो वोल्टेज अच्छा मिल रहा है, अन्य सर्किट से जब आपूर्ति की जा रही तो वोल्टेज में थोड़ी गिरावट दर्ज की जा रही है। इसका हम लोग पूरा प्रयास कर रहे हैं कि स्थानीय स्तर पर अपने टेप चेंजर वगैरह से इसको मेंटेन करने का प्रयास करें।